Hello students, welcome to Navankur Digi Lessons from the house of Navankur. मैं भूपेश माथुर आज आपके लिए कक्षा आठ के विषय कंप्यूटर के दूसरे अध्याय का अभ्यास प्रश्न लेकर आया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला रिक्त स्थान है, कंप्यूटर सिस्टम विभिन्न खाली स्थान से मिलकर बना होता है। तो इसका आंसर है, कंप्यूटर सिस्टम विभिन्न उपकरणों से मिलकर बना होता है। उपकरणों को डिवाइस भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला खाली स्थान है, कंप्यूटर हार्डवेयर वे उपकरण हैं जिन्हें खाली स्थान तथा खाली स्थान। इसका आंसर होगा, कंप्यूटर हार्डवेयर वे उपकरण हैं जिन्हें देख सकते हैं तथा छू सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। तीसरा है, कंप्यूटर द्वारा तैयार परिणाम देखने के लिए खाली स्थान यूनिट होती है। तो इसका आंसर होगा, कंप्यूटर द्वारा तैयार परिणाम देखने के लिए आउटपुट यूनिट होती है। कंप्यूटर में जो भी इंफॉर्मेशन हम देखते हैं वो आउटपुट यूनिट के माध्यम से देखते हैं। चौथा है, ऐसे प्रोग्रामों का समूह जो कंप्यूटर सिस्टम की क्रियाओं को नियंत्रित करता है खाली स्थान कहलाता है। इसका आंसर होगा, ऐसे प्रोग्रामों का समूह जो कंप्यूटर सिस्टम की क्रियाओं को नियंत्रित करता है वह सॉफ्टवेयर कहलाता है। नेक्स्ट है पांचवा खाली स्थान, खाली स्थान अन्य सभी सॉफ्टवेयर को नियंत्रित करता है। तो इसका उत्तर होगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर अन्य सभी सॉफ्टवेयर्स को नियंत्रित करता है। छठवां है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मुख्यतः दो प्रकार के खाली स्थान तथा खाली स्थान होते हैं। ऐप तो इसका आंसर होगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मुख्यतः दो प्रकार के जनरल पर्पस तथा स्पेशल पर्पस होते हैं। सातवां है, विशेष कार्य तथा अनुप्रयोग के लिए खाली स्थान सॉफ्टवेयर होते हैं। तो विशेष कार्य तथा अनुप्रयोग के लिए यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। खाली स्थान समाप्त हुए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुविकल्पीय प्रश्न, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर उपकरण है। इसके विकल्प हैं, पहला इलेक्ट्रॉनिक, यांत्रिक, पहला और दूसरा दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट व सेकंड दोनों, मतलब कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक और यांत्रिक दोनों तरह का उपकरण है। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर हार्डवेयर है। ऑप्शन फर्स्ट है आउटपुट यूनिट, सेकंड है लिंकर, थर्ड है लोडर और फोर्थ है टेक्स्ट एडिटर। तो इसका आंसर होगा आउटपुट यूनिट। कंप्यूटर हार्डवेयर इनमें से आउटपुट यूनिट है। तीसरा है फाइल मैनेजर है। ऑप्शन है system software, application software, utility software या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। फाइल मैनेजर एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। चौथा है रोम चिप में संग्रहित सॉफ्टवेयर हैं। ऑप्शन है firmware, system software, general purpose software और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो इसका आंसर होगा फर्मवेयर। रोम चिप में संग्रहित जो सॉफ्टवेयर होते हैं वह फर्मवेयर कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is, सही वाक्य के सामने सही तथा गलत वाक्य के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। पहला है, कंप्यूटर यूजर के दिए निर्देश अनुसार कार्य नहीं करता। यह कथन गलत है क्योंकि कंप्यूटर यूजर के दिए निर्देश अनुसार ही कार्य करता है। दूसरा है, कंप्यूटर हार्डवेयर का स्पेशल पर्पस सॉफ्टवेयर है। यह कथन भी गलत है। हार्डवेयर कंप्यूटर के ऐसे पार्ट होते हैं जिन्हें देखा तथा छुआ जा सकता है, जबकि स्पेशल पर्पस सॉफ्टवेयर एक एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है, इसलिए यह कथन गलत है। तीसरा है, सीपीयू कंप्यूटर का हार्डवेयर भाग है। यह कथन सत्य है, सीपीयू कंप्यूटर का हार्डवेयर भाग ही है। चौथा है, इनपुट यूनिट का उपयोग कंप्यूटर को डाटा व निर्देश देने के लिए करते हैं। तो यह कथन भी सत्य है, कंप्यूटर में डाटा और निर्देश देने के लिए इनपुट यूनिट या इनपुट डिवाइस को का ही प्रयोग किया जाता है। पांचवा है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं। यह कथन भी सत्य है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, जनरल पर्पस सॉफ्टवेयर और स्पेशल पर्पस सॉफ्टवेयर। छठवां है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एवं अन्य एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की उपयोगिता बढ़ा देते हैं। यह कथन भी सत्य है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर अन्य एप्लीकेशन सॉफ्टवेयरों की उपयोगिता को बढ़ा देते हैं। अध्याय दो के वस्तुनिष्ठ प्रश्न समाप्त हुए। धन्यवाद।